Hello friends, welcome to the Alpha Learning. तो स्टार्ट करते हैं सॉइल सैंपल से, ठीक है। तो जैसा कि इसका क्लासिफिकेशन, तो सॉइल सैंपल्स को basically disturbed samples and undisturbed samples में क्लासीफाई किया जाता है। Disturbed Samples को हम लोग फर्दर दो पार्ट्स में क्लासीफाई कर देते हैं, that is representative sample and the non representative sample. अब ये सारे के सारे क्या होते हैं वो बहुत ज़्यादा इंटरव्यू में बहुत अच्छे से पूछे जाते हैं, कभी कभार ऑब्जेक्टिव्स में भी पूछे जाते हैं, तो आपको पता होना चाहिए। क्लियर? तो इनको हम लोग देख लेंगे अभी सारे representative, non representative and undisturbed samples को। तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे हम लोग अपना Disturbed सैंपल से। क्लियर? तो कोई भी सैंपल को हम लोग Disturbed Samples कब बोलते हैं? कोई भी सैंपल को Disturbed सैंपल तब बोला जाता है जब जैसे आपने कोई सैंपल कलेक्ट किया एंड सैंपल कलेक्ट करते समय उस सॉइल की स्ट्रक्चर को, जो उसकी बेसिक स्ट्रक्चर थी, ओरिजिनल जो स्ट्रक्चर थी, उसको आपने डिस्ट्रॉय कर दिया। तो ऐसी जब सॉइल का सैंपल आप कलेक्ट करते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं Disturbed सैंपल बोलते हैं, क्योंकि उसकी ओरिजिनल जो सॉइल का फैब्रिक था, स्ट्रक्चर था, वो आपने पूरा का पूरा डिस्ट्रॉय कर दिया है। क्लियर? फर्दर अब जो Disturbed Samples होता है उसको वो हमारा जो कलेक्ट किया वो हमारा रिप्रेजेंटेटिव भी हो सकता है और नॉन रिप्रेजेंटेटिव भी हो सकता है। तो उसको रिप्रेजेंटेटिव कब बोलेंगे? तो जैसे आपने सॉइल सैंपल कलेक्ट किया, उसका सॉइल स्ट्रक्चर तो आपने ऑलरेडी डिस्ट्रॉय कर चुका है, कर दिया है, इसलिए वो क्या है हमारा Disturbed Samples में आता है। क्लियर? लेकिन एनी किसी भी तरीके से आपने कुछ भी लगा के प्रिकॉशंस ले के सूटेबल क्या किया आपने कि उसके मिनरल कॉन्स्टिट्यूएंट्स, क्योंकि हर सॉइल के अंदर कुछ ना कुछ मिनरल्स होते हैं, आपने उसके मिनरल कॉन्स्टिट्यूएंट्स को चेंज नहीं होने दिया एंड उसके मॉइस्चर कंटेंट को भी चेंज नहीं होने दिया। तो ऐसे केस में क्या रहेगा कि वो सॉइल, उसका स्ट्रक्चर तो Disturbed है, स्ट्रक्चर तो चेंज हो गया, सैंपल हमारा Disturbed है, लेकिन उसको हम लोग क्या बोलते हैं, रिप्रेजेंटेटिव सैंपल। ठीक है, तो रिप्रेजेंटेटिव सैंपल्स हमारा आइडेंटिफिकेशन पर्पज वगैरह के लिए यूज हमारा हो जाता है। लेकिन अगर आपने सॉइल का जब सैंपल लिया, स्ट्रक्चर भी डिस्ट्रॉय हो गई, प्लस साथ साथ में अगल बगल से कोई सॉइल उसके साथ आके मिल गई, तो क्या होगा, उसका मिनरल कॉन्स्टिट्यूएंट्स भी चेंज हो जाएगा। हो सकता है कहीं से पानी आ गया तो मॉइस्चर कंटेंट भी चेंज हो गया। तो क्या होगा, ऐसे सैंपल जो होंगे वो हमारे क्या होंगे, Undisturbed Samples होंगे। और Undisturbed सैंपल जो होते हैं वो हमारे किसी भी पर्पज के नहीं रहते, उसको हम लोग आइडेंटिफिकेशन पर्पज के लिए भी यूज नहीं कर सकते। क्लियर? तो ये होते हैं हमारे कौन से Disturbed Samples. इसमें आपको समझ में आ गया होगा Disturbed सैंपल किसको बोल रहे हैं, प्लस फर्दर रिप्रेजेंटेटिव सैंपल किसको बोल रहे हैं, नॉन रिप्रेजेंटेटिव सैंपल्स किसको बोल रहे हैं। एक बार सारी डेफिनेशन देख लेते हैं तो और भी अच्छे से क्लियर आपको हो जाएगा। ओके, तो disturbed samples are those where natural soil structure, मतलब जो सॉइल का जो फैब्रिक था बेसिक, गेट्स मॉडिफाई, मॉडिफाई हो गया या फिर डिस्ट्रॉय हो गया during the sampling operation. Clear है डेफिनेशन, याद रखना है आपको, बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है।
With suitable precautions if we are able to preserve the natural moisture content आपने रोक लिया, या फिर and the proportion of the mineral <coughs> constituents आपने बचा लिया, then such samples are known as the representative samples even though they are the disturbed samples. भले ही वो Disturbed है तो इस केस में हम लोग उसको क्या बोलेंगे, रिप्रेजेंटेटिव सैंपल्स बोलेंगे। क्लियर। नेक्स्ट अब हमारा क्या होगा, नॉन रिप्रेजेंटेटिव सैंपल्स होगा। In addition to the alteration in the general structure, कि सॉइल का स्ट्रक्चर तो चेंज हुआ ही हुआ है, if soil from other layer, other layer से सॉइल आके मिक्स हो गई, गेट्स मिक्सड अप, और द मिनरल कॉन्स्टिट्यूएंट्स गेट्स अल्टर्ड, या फिर मिनरल कॉन्स्टिट्यूएंट्स का कुछ चेंज हो गया, <coughs> the samples are called as the non representative. तो ऐसे केस में उसको क्या बोलेंगे, सैंपल्स को हमारे नॉन रिप्रेजेंटेटिव सैंपल्स हम लोग उसको बोलेंगे। क्लियर। तो representative samples are use for the identification purpose के यूज कर सकते हैं, whereas the non representative samples are of no use. Clear. तो सो, ये सारी चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी। नेक्स्ट आएगा अब हमारा क्या, Undisturbed Samples. क्लियर। तो देखो Disturbed सैंपल समझ में आ गया, तो Undisturbed तो सिंपल इसका क्या होगा, जस्ट उल्टा होगा कि सैंपलिंग ऑपरेशन के टाइम पर आपका जो सॉइल का स्ट्रक्चर है, ओरिजिनल जो नेचुरल सॉइल स्ट्रक्चर, अगर वो डैमेज नहीं होता है, उसमें कुछ भी चेंजेस नहीं होते हैं, तो उसको हम लोग क्या <laughs> बोलेंगे, Undisturbed सॉइल सैंपल बोलेंगे। लेकिन आपको अब सोच के देखिए कि आप कोई सैंपल कलेक्ट कर रहे हैं, आपने सैंपल के कलेक्ट करने के डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स भी देखे, बोरिंग मेथड वगैरह थे हमारे, तो उसमें देखिए हम लोग किस तरीके से सैंपल कलेक्ट करते हैं, तो it is virtually impossible to collect all the samples in a undisturbed state. आपका कुछ ना कुछ सॉइल का स्ट्रक्चर थोड़ा बहुत डैमेज हो ही जाता है, आप चाहे कितने भी प्रिकॉशंस ले लो, तो practically it is impossible to collect the undisturbed samples. लेकिन फिर अगर जहाँ जहाँ पर Undisturbed सैंपल की ज़रूरत है तो फिर वहाँ पे क्या करेंगे, जैसे कि हमारे कुछ कुछ टेस्ट होते हैं उसमें आप Disturbed सैंपल्स का यूज कर ही नहीं सकते, क्योंकि सॉइल की प्रॉपर्टीज मॉडिफाई हो जाएंगी अगर आपने सॉइल की स्ट्रक्चर को डिस्ट्रॉय कर दिया तो। तो ऐसे केस में हम लोग क्या करते हैं कि जो लीस्ट डिस्टर्बेंस वाले सॉइल सैंपल्स होते हैं उन्हीं को हम लोग Undisturbed Samples मान लेते हैं। जैसे कंसोलिडेशन टेस्ट हो गया, शियर स्ट्रेंथ टेस्ट हो गया, इन सारे टेस्ट में हम लोगों को Undisturbed Samples की ज़रूरत पड़ती है। क्लियर। लास्ट में मैं आपको एक टेबल भी दिखाऊंगा जिसमें आपको बताया जाएगा कि जो अलग-अलग तरीके के टेस्ट होते हैं तो उन टेस्ट में कौन से टेस्ट में Disturbed सैंपल चाहिए होता है, कौन से टेस्ट में Undisturbed काम करेगा, कौन से टेस्ट में Disturbed चले जाएगा लेकिन रिप्रेजेंटेटिव एटलीस्ट वो हो। तो ये सारी चीज़ें मैं आपके लास्ट में एक टेबल के थ्रू समझा दूंगा। क्लियर। तो क्लियर हो गया Undisturbed Samples क्या है, डेफिनेशन इसका देख लेते हैं। Undisturbed samples are those <coughs> sorry undisturbed samples are those where the original soil structure is preserved and the material properties have not gone any, any alteration or modification, के उसमें कुछ भी चेंज नहीं हुआ है तो उसको क्या बोलेंगे, Undisturbed सैंपल बोलेंगे। Clear. It is impossible to obtain such samples in the field. ये जनरली प्रैक्टिकली क्या इम्पॉसिबल है, जैसा कि मैंने आपको बताया।
However for all practical purposes, लेकिन प्रैक्टिकल पर्पज के लिए हम लोग क्या करते हैं, an undisturbed sample may be considered as one in which the material has been subjected to such a small disturbance. क्या बहुत लीस्ट डिस्टर्बेंस वाले सैंपल को क्या मान सकते हैं, Undisturbed सैंपल मान सकते हैं। That is still, that it is still suitable for all the laboratory test including shear strength and the consolidation test. क्योंकि shear strength और कंसोलिडेशन में आपको कैसा टेस्ट चाहिए होता है, कौन सा सैंपल चाहिए होता है, Undisturbed सैंपल चाहिए होता है। तो उसके लिए अगर वो काम कर सकता है देन उस सैंपल को हम लोग Undisturbed <coughs> सैंपल्स मान सकते हैं। क्लियर? तो ये हो जाता है हमारा क्या, disturbed samples and undisturbed samples. Clear?